नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हर्ष और आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लाए हैं शहीद नंद कुमार पटेल में पूछे जाने वाले जितना भी क्वेश्चन है उसका जवाब लेकर। दोस्तों बहुत सारे लोगों ने मुझे comment किया है कि फॉर्म कैसे भरना है, प्राइवेट फॉर्म कैसे भरना है, अगर हम प्राइवेट अगर bilaspur university में है और रेगुलर अगर आना चाहे तो कैसे करें, अगर रेगुलर है तो प्राइवेट कैसे पढ़ेंगे, एमए का फॉर्म कैसे भरना है, गैप है तो कैसे करना है। तो दोस्तों इन सभी बातों का और जवाब लेकर आया हूँ, सवाल जितना भी आप पूछे उसका जवाब लेकर, साथ ही साथ आपको फॉर्म कैसे भरना है इसको भी मैं समझा दूंगा। दोस्तों इसमें बहुत सारे लोगों ने मुझे सवाल पूछा हुआ है कि किस प्रकार से फॉर्म अप्लाई करना है, कैसे करना है। कोई बोल रहा है मुझे बीएससी के अप्लाई करके दिखाइए, कोई बोल रहा है बीए के अप्लाई करके दिखाइए। तो दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ आप लोगों को कि फॉर्म सिर्फ एक ही प्रकार से भराया जाता है, बस आपका सब्जेक्ट अलग होता है, फॉर्म भरने का तरीका सेम रहता है। तो मैंने दो तीन वीडियो डाल ही दिया है कि एग्ज़ाम फॉर्म कैसे भरना है और एग्ज़ाम फॉर्म के बाद आपका फर्स्ट ईयर में प्राइवेट कैसे भरना है, रेगुलर वाले लोग फॉर्म कैसे भरना है, नामांकन किस प्रकार से करना है। तो दोस्तों इन सभी वीडियो ऑलरेडी मेरे यूट्यूब पे डला हुआ है, तो वहाँ से डायरेक्ट आप देखकर फॉर्म भर सकते हो। आपको सिर्फ सब्जेक्ट चेंज करना होता है। तो आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने मुझे comment किया कि अगर हम फर्स्ट ईयर में अगर रेगुलर है तो प्राइवेट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप फर्स्ट ईयर रेगुलर है और सेकंड प्राइवेट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हो। इसके लिए सिर्फ आपको फॉर्म भरना है। फॉर्म भरते समय आपको प्राइवेट चूज़ करना पड़ेगा और वहाँ से आपको फॉर्म अप्लाई करना है जो स्कूल में या सॉरी जो कॉलेज में आप करना चाहते हो। इसी प्रकार से दोस्तों मुझे पूछा गया है और नया सवाल था जो नेक्स्ट और भी comment था उसमें ये चीज़ पूछा गया था कि सर अगर हम एमए कर रहे हैं और एमए अगर हम दूसरा कॉलेज में अगर फर्स्ट ईयर एमए किए हैं फर्स्ट नंबर के कॉलेज में, लेकिन हमें कॉलेज चेंज करना है सेकंड ईयर एमए में, तो क्या हम कॉलेज चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल आप कॉलेज चेंज कर सकते हो दोस्तों, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है कि कोई नहीं कर सकते, ऐसे कोई नियम नहीं है। तो कॉलेज आप चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं शहीद नंद कुमार पटेल में जब फॉर्म भरने के समय आपको क्या क्या ध्यान जानकारी जरूरी होता है। तो सिंपली यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जो ब्लिंक है इसमें लिखा है रजिस्ट्रेशन, नामांकन, यूजी, पीजी और बीएड। तो दोस्तों जो लोग नामांकन नहीं किए हैं वो लोग के लिए ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पर फॉर्म रेगुलर लिखा है, एग्जाम फॉर्म प्राइवेट लिखा है। तो एग्जाम फॉर्म आपको दो प्रकार से होगा दोस्तों। जो लोग पहले फॉर्म भर लिए हैं उन लोग को एग्जाम अगर प्राइवेट में डालना चाहेंगे तो जो पहले आईडी पासवर्ड है आपका, जैसे कई लोग bilaspur university से पढ़ कर आए हैं, अब उसे नंद कुमार पटेल में भर्ती लेना हो, चाहे वो सेकंड ईयर हो या फर्स्ट ईयर हो, अगर ये दोनों रहेंगे तो उसको एसएनपी में ही फॉर्म डालना है दोस्तों, याद रखिएगा। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर पूरा shahid nand kumar patel university में होगा। और जो लोग फाइनल ईयर में हैं, फाइनल ईयर मतलब ग्रेजुएशन बस को दोस्तों, पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं बोल रहा हूँ आपको, सिर्फ ग्रेजुएशन जो फाइनल ईयर में है वो सबको bilaspur university में ले रहा है। और जैसे कि अब एमए फाइनल ईयर है तो उसका फॉर्म क्या है, ऐसे कहाँ भरे, ये भी comment आया है मुझे, कहाँ भरे इसका फॉर्म, फाइनल ईयर का फॉर्म बिलासपुर में भराएगा या नंद कुमार पटेल में। तो आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो फॉर्म भराएगा वो नंद कुमार पटेल में भराएगा। एमए का जो भी फाइनल ईयर फॉर्म है वो नंद कुमार में भराएगा। और फॉर्म कैसे भरना है ये भी बता देता हूँ आपको। अगर आप एमए कर रहे हो तो आपका फाइनल ईयर का फॉर्म भरना है तो आपको जो फर्स्ट ईयर में आईडी पासवर्ड मिला था bilaspur university का, वही आईडी पासवर्ड से आपको नंद कुमार यूनिवर्सिटी में लॉगिन करना है और वहां से फॉर्म अप्लाई करना है। और दोस्तों आपको बता दूं सेकंड ईयर के लिए भी सेम वही प्रोसेस है। अगर आप फर्स्ट ईयर bilaspur university में पढ़े हुए हो तो दोस्तों जो पुराना आईडी पासवर्ड आपको मिला है वही आईडी पासवर्ड को यूज़ करके आपको नंद कुमार पटेल यूनिवर्सिटी में आपको फॉर्म डालना है। फॉर्म डालते समय आपको ज़्यादा कुछ नहीं लगा दोस्तों, दसवीं बारहवीं का मार्कशीट लगेगा, फोटो लगेगा, उतना डिटेल डालना पड़ेगा, फोटो साइन, उसके बाद आपको डायरेक्ट एग्जाम फॉर्म अप्लाई करना रहेगा। तो दोस्तों ये चल रहा आपका नॉर्मल डिटेल। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं और भी बहुत सारे लोगों के द्वारा क्वेश्चन रहता है कि सर अगर हम कॉलेज पहले गवर्नमेंट में थे अब क्या प्राइवेट कॉलेज में आ सकते हैं? ज़रूर आ सकते हो। प्राइवेट फॉर्म भरने के लिए कोई ज़्यादा रूल ज़्यादा रहता नहीं है, आप कहीं भी पढ़ सकते हो, हर पर साल आप अलग अलग कॉलेज में भी पढ़ सकते हो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी नहीं होने वाला उससे। और एक चीज़ और दोस्तों आपको बता दूं मैं, जितना भी आप सवाल जवाब कर रहे हो ऑलरेडी मैं वीडियो में बनाकर डाल दी हूँ, आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हो दोस्तों, इसी वजह से आपको समझ नहीं आता है। मैं हर एक वीडियो में पूरा जानकारी दिया रहता हूँ, एक एक मिनट पूरा बोला रहता हूँ, उसको आप ध्यान से सुनिएगा कहाँ पर क्या बोलता हूँ वो। तो अगर पूरा वीडियो देखोगे दोस्तों तभी आपको पूरा समझ आ जाएगा, आपको कोई भी comment करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो पूरा वीडियो देखते रहिए और अगर इसके बावजूद भी अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो मुझे comment कीजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।